न्यू आगरा थाने में दर्ज मुकदमे में गिरफ्तार किए गए वरिष्ठ अधिवक्ता प्रकाश नारायण शर्मा उर्फ बबली को 8 फरवरी तक अंतरिम जमानत पर कोर्ट ने रिहा कर दिया है। शनिवार को अधिवक्ता के बेटे की लग्न सगाई होने और वकीलों की पैरवी से अधिवक्ता को न्याय मिला है। न्यू आगरा थाने में गंभीर धाराओं में दर्ज मुकदमे में गिरफ्तार किए गए वरिष्ठ अधिवक्ता प्रकाश नारायण शर्मा उर्फ बबली को कोर्ट से राहत मिली है। पुलिस ने अधिवक्ता को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया, जहां वरिष्ठ अधिवक्ताओं के तर्क और बहस के बाद प्रकाश नारायण शर्मा को कोर्ट ने 8 फरवरी तक अंतरिम जमानत पर रिहा कर दिया है। कोर्ट से वकील को मिली राहत को अधिवक्ताओं ने न्याय की जीत बताया है।
अधिवक्ता प्रकाश नारायण शर्मा को थाना न्यू आगरा पर पंजीकृत एक मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है और उस मुकदमे की विवेचना चल रही है। उसमें साक्ष्य और भी जुटाए जा रहे हैं। जो उन पर आरोप था उसके संबंध में प्रथम दृष्टया साक्ष्य मिले थे और एक का बयान भी था, उसके आधार पर कार्रवाई की गई है।
थाना न्यू आगरा में एक महिला की तहरीर पर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया था। इस प्रकरण में महिला शुक्रवार को पुलिस कमिश्नर से पुलिस लाइन में मिली और कार्रवाई की मांग की थी। पुलिस कमिश्नर के आदेश पर न्यू आगरा थाने की पुलिस ने वरिष्ठ अधिवक्ता प्रकाश नारायण शर्मा उर्फ बबली को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया, जहां न्यायालय ने अंतरिम जमानत दे दी है। अधिवक्ता प्रकाश नारायण शर्मा के साथ दीवानी परिसर में मारपीट की गई थी। इसमें दोनों पक्ष ने एक दूसरे पर आरोप लगाए थे। वरिष्ठ अधिवक्ता प्रकाश नारायण शर्मा उर्फ बबली के बेटे की शनिवार को लग्न सगाई थी और 6 फरवरी को शादी होनी है। शादी का कार्ड भी कोर्ट में पेश किया गया था। इसका फायदा भी अधिवक्ता को मिला है। 9 फरवरी को अधिवक्ता प्रकाश नारायण शर्मा कोर्ट में सरेंडर करेंगे। इसके बाद न्यायालय फैसला सुनाएगा। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।